बिस्मिल रह्मानी रहीम असलाम लेकम फ्रेंड्स वेलकम बैक टो बहार की चल्ड मैंच बना रही हूँ गर्मियों में ठंडी ठंडी मैंगो मलाई लस्सी इस वीडियो को पूरा दीखिए अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्रेब नहीं किया हो तो सब्सक्रेब ज़रूर कर लेना और इसी की साथ फेस्बुक और इंस्टाग्रम पेज में भी फालो कर देना तो चलिए इसे अब हम फटाफट बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैहां पे एक बेगन पले आम ले रही हूं यह पका हुआ मीठा आम है इसको हम पीलर से पील कर लेंगे मैंने आम को पील कर लिया है वे इसको रॉफली चॉप कर लेंगे अब कटे हुए आम की टुकडों को एक जूसर जार लेकर इसके अंदर डाल रही हूं इसके अंदर दो से तीन टेबल स्पून जितनी शकर डालेंगे एक कप आईस क्यूब्स यानि के बरफ अब मैं यहां पे दही ले रही हूँ यह मीठी दही है ज्यादा खटी नहीं है फ्रेश दही इसको एक कप जितना डाल देंगे जार के अंदर अब एक कप घर की मलाई ले रही हूँ यह घर की बनी मलाई है मैंने अभी थोड़ी दिर पहले दूज से ही निकाला था इसको भी मिक्सर जर में डाल कर अच्छी तरह से स्मूध ब्लेंड कर लेंगे अब यह हमारी मैंगो मलाई लसी तैयार हो चुकी है इसको एक सर्विंग ग्लास के अंदर पोर कर देंगे इसके अपर एक स्कूप आइसक्रीम डाल रही हूँ मैंगो फ्लेवर वाला और थोड़े से कटे हुए आम की टुकडे थोड़े से कटे हुए बदाम डाल कर इसको हम सर्व कर लेंगे बिसमिल रह्मानी रहीं यह दिखे फ्रेंट्स हमारे गर्मियों की ठंडी ठंडी मैंगो मलाई लसी बनकर तैयार हो चुकी है फ्रेंट्स आपको यह मेरे रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बता देना और उसी के साथ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए अल्ला हाफेज